नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
30 जून तक घोषित हो सकते हैं दसवीं और बारहवीं के नतीजे। 12 मई से दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के पेपर का मूल्यांकन का काम शुरू हो जाएगा। यह फैसला बुधवार को हुई Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की बैठक में किया गया। इस मीटिंग में जैक के अध्यक्ष, जिला शिक्षा पदाधिकारी और राज्य के सभी केंद्रों के प्रभारी मौजूद रहे। बता दें कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक व इंटर की बोर्ड परीक्षा के पेपर के मूल्यांकन को लेकर बुधवार की मीटिंग की। मीटिंग के दौरान केंद्र प्रभारियों को कॉपी चेकिंग के संबंधित दिशा निर्देश भी दिए गए। उम्मीद जताई जा रही है कि 30 जून से पहले दसवीं और बारहवीं के बोर्ड की परीक्षा के नतीजे घोषित कर दिए जाएंगे। बता दें कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के दसवीं और बारहवीं बोर्ड के एग्जाम हो गए हैं। स्टूडेंट अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम बंगाल से सटे Jharkhand के कई हिस्सों में गुरुवार को चक्रवाती तूफान आसानी का प्रभाव पड़ेगा। तूफान को लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी की है, जिसके तहत Jharkhand के मध्य भाग, रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, दक्षिणी Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां के अलावा उत्तर पूर्वी Jharkhand के देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ सहित साहिबगंज जिलों में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ वज्रपात हो सकता है। साथ ही हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक सह प्रभारी निदेशक मौसम विज्ञान विभाग अभिषेक आनंद के मुताबिक आसानी तूफान का Jharkhand के कई हिस्सों में आंशिक प्रभाव भी पड़ने की उम्मीद है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में 17 मई से गर्मी की छुट्टी। Jharkhand के सरकारी एवं सहायता प्राप्त अनुदानित स्कूलों में गर्मी की छुट्टी 17 मई से 4 जून तक होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा आदेश के अनुसार पिछले साल 2 नवंबर को जारी अधिसूचना के तहत 17 दिनों की गर्मी की छुट्टी निर्धारित की गई है। इसके आलोक में सभी जिलों में 17 मई से 4 जून तक गर्मी की छुट्टी निर्धारित की गई है। स्कूलों में होने वाले वार्षिक मूल्यांकन को देखते हुए इसे यथावत रखा गया है। विभाग द्वारा बुधवार को जारी आदेश के अनुसार राज्य के सरकारी एवं अनुदानित स्कूलों में 6 जून से 16 जून तक कक्षा एक से सात के विद्यार्थियों का वार्षिक मूल्यांकन होगा। वहीं कक्षा आठवीं से ग्यारहवीं तक के विद्यार्थियों की सेकेंड टर्म की परीक्षा 16 जून से 30 जून तक प्रस्तावित है। इसे देखते हुए गर्मी की छुट्टी को गर्मी की छुट्टी यथावत रखा गया है। जेएसएससी नियुक्ति नियमावली पर हाई कोर्ट में सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में जेएसएससी की नई नियुक्ति नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने राज्य सरकार की ओर से पेश सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता मुकुल रोहतगी से कई सवाल पूछे। इस दौरान उन्होंने कहा कि राज्य सरकार पेपर दो में हिंदी को रखने पर पुनर्विचार कर सकती है। इनकी ओर से नियुक्ति के लिए राज्य के संस्थान से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास होने की अनिवार्यता को सही ठहराया। अदालत ने कहा है कि जब सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए ऐसी शर्त लगा दी गई है तो सरकार को उनकी वैधानिकता और औचित्य को लेकर स्थिति स्पष्ट करनी होगी।
नियुक्ति परीक्षा में सामान्य अभ्यर्थियों के लिए ऐसी शर्त लगाई है तो आरक्षित श्रेणी के छात्रों के लिए उक्त शर्त क्यों शिथिल की गई है? कोडरमा में कोरोना संक्रमित मरीज की मौत। Jharkhand के कोडरमा सदर अस्पताल में भर्ती कोरोना संक्रमित मरीज की मंगलवार रात मौत हो गई है। जिले में ढाई माह बाद मंगलवार को कोरोना संक्रमित का नया मामला सामने आया था। महिला दमे की मरीज थी। सदर अस्पताल में इलाजरत डोमचांच की महिला की कोरोना जांच रिपोर्ट मंगलवार को पॉजिटिव आई थी। सदर अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर अमरेंद्र सिंह ने बताया कि महिला काफ़ी बीमार थी। दो माह से कई अस्पतालों में वह इलाज करवा चुकी थी। स्कूल नहीं आने वाले बच्चों के स्वास्थ्य जांच के लिए होगा सर्व। स्वास्थ्य समस्या के कारण स्कूल नहीं आने वाले सरकारी स्कूलों के बच्चों का बेसलाइन सर्वे शुरू किया जाएगा। राज्य के उन्नीस आकांक्षी जिलों में सर्वे का काम किया जाना है। इस कार्य के लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं रिसर्च परिषद की ओर से निर्देश दिया गया है। सर्वेक्षण पूरा होने के बाद बच्चों के स्वास्थ्य को बेहतर करने और उन्हें स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के लिए योजना बनाई जाएगी। बता दें, जेसीईआरटी के सहायक निदेशक बांके बिहारी सिंह ने बताया कि आकांक्षी जिलों के पंद्रह पंद्रह स्कूलों में पहले चरण में सर्वे का काम कराया जाएगा। बच्चों की बीमारी की स्थिति और कब से स्कूल नहीं आ रहे हैं आदि की जानकारी गूगल लिंक पर अपलोड करनी है। आईएएस पूजा मामले में सीएम बोले, दोषियों को नहीं बख्शेगी सरकार। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Jharkhand के उद्योग एवं खान सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की गिरफ्तारी प्रकरण पर सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि जो गलत करेगा सरकार उसे कभी नहीं बख्शेगी, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। साथ ही भाजपा पर भी जमकर प्रहार किया है। उन्होंने कहा है कि भाजपा को अपने कार्यकाल का भ्रष्टाचार नहीं दिखता, इनके कार्यकाल की भी जांच होनी चाहिए ताकि दोषियों को सजा मिल सके। बता दें, सीएम सूर्य सोरेन ने कहा है कि सरकार की नज़र पूजा सिंघल मामले में है, सरकार अपने स्तर से कार्रवाई करेगी, जो भी दोषी होगा उसे किसी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। आईएएस पूजा और उसके पति अभिषेक झा को ईडी ने किया गिरफ्तार। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने Jharkhand के सीनियर आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल और उसके कारोबार पति अभिषेक झा को गिरफ्तार किया है। इससे पहले ईडी ने सीएस सुमन कुमार सिंह को गिरफ्तार किया था। इसके बाद कोर्ट से पाँच दिनों के रिमांड पर लेकर ईडी की टीम पूछताछ कर रही थी। इधर बुधवार को दूसरे दिन पूजा सिंघल और उसके पति अभिषेक से पूछताछ करने के बाद गिरफ्तारी कर लिया गया है। बता दें कि आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल Jharkhand की पहली महिला अधिकारी है, जिनके ठिकानों पर ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में छापेमारी कर पूछताछ के लिए समन जारी किया है। बुधवार को गिरफ्तार होने के बाद अब पूजा सिंघल की मुश्किलें बढ़ने लगी है।
जेएसपीसीबी ने सिंगल यूज प्लास्टिक खत्म करने को लेकर जारी किया नोटिस। Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने सभी निर्माताओं, स्टॉक किटों, खुदरा विक्रेताओं, दुकानदारों, स्ट्रीट वेंडरों और प्लास्टिक पैकेजिंग सामग्री के उपयोगकर्ताओं को 30 जून 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म करने के लिए नोटिस जारी किया है। बता दें कि शहर से लेकर गांव तक प्लास्टिक कचरा भविष्य की सबसे बड़ी समस्या के रूप में सामने आ रही है। गढ़वा जिला के कई गांवों में नक्सलियों ने पोस्टर चिपकाया। गढ़वा जिला के भंडरिया थाना अंतर्गत बड़गढ़ प्रखंड क्षेत्र के अति सुदूरवर्ती नक्सल प्रभावित क्षेत्र मदगढ़ी पंचायत के चेमो, सन्या एवं एडमारो गांव में प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी द्वारा त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के बहिष्कार को लेकर पोस्टर चिपकाया है। नक्सली संगठन द्वारा मन्या गांव के सरकारी स्कूल भवन के दीवार सहित ग्रामीणों के मकान के दीवार तथा पेड़ों पर भी चुनाव बहिष्कार से संबंधित हस्तलिखित पोस्टर सटा गया। इसमें उन्होंने आम जनता को पंचायत चुनाव से दूर रहने और इसका बहिष्कार करने का आह्वान किया है। गुमला के घाघरा में पंचायत चुनाव बहिष्कार को लेकर पोस्टर साटा। गुमला जिला के घाघरा प्रखंड मुख्यालय के टाना भगत कॉलेज और ब्लॉक चौक स्थित चरवाहा विद्यालय में बुधवार को असामाजिक तत्वों ने पर्चा चिपकाकर त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने की बात कही है। जानकारी मिलते ही पुलिस हरकत में आई। पुलिस दल बदल के साथ पहुंची और दोनों पर्चों को उखाड़ कर थाना ले गई। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। वहीं पर्चा में जनादेश नहीं, बंधरान ग्राम सभा सर्वोपरि है। न्यायपालिका, कार्यपालिका एवं विधायिका का शक्ति हमारे हाथ में चाहिए। जनादेश एक लोकतंत्र है, यानी कि लुटेरों का तंत्र है, जैसे कई बातें पर्चा में लिखी गई थी। एसीबी ने गोड्डा में श्रम विभाग के क्लर्क को पाँच हजार घूस लेते गिरफ्तार किया। गोड्डा स्थित श्रम विभाग कार्यालय में कार्यरत क्लर्क सोनू मरांडी को पाँच हजार रुपया घूस लेने के आरोप में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने धर दबोचा है। गिरफ्तार सोनू मरांडी को एसीबी की टीम अपने साथ dumka ले गई। मामला लेबर लाइसेंस बनवाने के एवज में घूस लेने का है। बता दें, गोड्डा में अडानी पावर लिमिटेड में एरिया इंचार्ज के पद पर कार्यरत राजीव कुमार रंजन ने लेबर लाइसेंस के लिए श्रम अधीक्षक कार्यालय में लाइसेंस के लिए आवेदन दिया था। भारत में उन्नीस प्रतिशत परिवारों के पास शौचालय की सुविधा नहीं। सरकार ने वर्ष 2019 में ही भारत को खुले में शौच से मुक्त घोषित कर दिया था, लेकिन 2019 से 21 के कराए गए राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच के ताज़ा सर्वे में सामने आया है कि उन्नीस प्रतिशत परिवार किसी शौचालय सुविधा का उपयोग नहीं करते। हालांकि रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि खुले में शौच के चलन में कमी आई है और वर्ष 2015-16 में यह उनचालीस प्रतिशत से कम होकर उन्नीस इक्कीस में उन्नीस प्रतिशत हो गया है। बता दें, शौचालयों तक पहुंच बिहार में सबसे कम बासठ प्रतिशत, उसके बाद Jharkhand में सत्तर प्रतिशत और उड़ीसा में इकहत्तर प्रतिशत है।
नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज रद्द करने को मानव श्रृंखला बनाया। लातेहार में नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को रद्द करने की मांग को लेकर केंद्रीय जनसंघर्ष समिति लातेहार गुमला की ओर से प्रभावित क्षेत्र के लोगों ने मानव श्रृंखला बनाकर विरोध दर्ज कराया है। मानव श्रृंखला सुबह ग्यारह बजे से शुरू हुआ, जो दो घंटे तक चला। फायरिंग रेंज के प्रभावित गांवों के लोग अपने अपने घरों से निकलकर मुख्य मार्ग में पोस्टर, बैनर एवं तख्ती लेकर विरोध प्रदर्शन में अपनी सहभागिता निभाई। मानव श्रृंखला गुमला जिले में नेतरहाट घाघरा मार्ग, सिसई मार्ग गुमला, जरंगी मांझाटोली मार्ग और लातेहार जिला के टाकुलपुर महुआडांड़ मार्ग, महुआडांड़ अक्सी मार्ग और महुआडांड़ नेतरहाट मार्ग में बनाया गया था। खूंटी के तीन प्रखंड में 342 वार्ड सदस्य निर्विरोध निर्वाचित। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत खूंटी जिले के तीन प्रखंड कर्रा, तोरपा और रनिया प्रखंड में दूसरे चरण में चुनाव होना है। इसको लेकर प्रत्याशियों के बीच रेस बढ़ गई है। वहीं इन तीनों प्रखंड से काफी संख्या में वार्ड सदस्य निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। वहीं कई पद रिक्त भी रह गए। बता दें, दूसरे चरण के पंचायत चुनाव में जिले के तीन प्रखंड में वार्ड सदस्य के कुल चार सौ पचासी पदों पर चुनाव होने हैं। गिरिडीह से पंचायत चुनाव बहिष्कार करवाने वाला नक्सली गिरफ्तार। Jharkhand पंचायत चुनाव को देखते हुए पुलिस की टीम अभी विभिन्न जिलों में लगातार सर्च अभियान चला रही है। इस दौरान गिरिडीह को पुलिस को बड़ी सफलता मिली है, जहां उन्होंने एक नक्सली को गिरफ्तार कर लिया है। ये घटना आज अहले सुबह की है। बता दें कि दो दिन पूर्व ही इस नक्सली ने पोस्टर चिपकाकर लोगों से पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने की अपील की थी। गिरफ्तार नक्सली का नाम प्रीतलाल मरांडी है। पूजा सिंघल की गिरफ्तारी पर भाजपा ने ली चुटकी। Jharkhand की आईएएस पूजा सिंघल की गिरफ्तारी पर भाजपा ने चुटकी ली है। पार्टी ने इसे भ्रष्टाचार के खिलाफ कड़ी कार्रवाई बताते हुए दूसरे नौकरशाहों को ईमानदारी से काम करने की नसीहत दी है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर तंज भी कसे हैं। आईएएस पूजा सिंघल की गिरफ्तारी पर मुख्य विपक्षी दल भाजपा ने चुटकी भी ली और नसीहत का पाठ भी पढ़ाया है। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने जहां इसे नौकरशाहों के लिए नसीहत बताया, वहीं इस पूरे प्रक्रम पर लगातार ट्वीट कर रहे भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने तंज कसते हुए न खाएँगे न खाने देंगे, खाइएगा तो पूजा सिंघल की तरह जेल। पूजा सिंघल की गिरफ्तारी की खबर सार्वजनिक होते ही भाजपा नेताओं ने इंटरनेट मीडिया के माध्यम से राज्य सरकार पर निशाना भी साधा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का बड़ा फैसला, उन्नीस प्रस्ताव पर मुहर। खनन पट्टा विवाद और आईएएस पूजा सिंघल से ईडी की पूछताछ को लेकर Jharkhand में जारी राजनीतिक बवंडर के बीच बुधवार को कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कई अहम फैसले लिए गए।
बता दें, सबसे बड़ा फैसला यह रहा कि राज्य के करीब पाँच लाख विद्यार्थियों को सरकार की ओर से फ्री किताब और पोशाक दिया जाएगा। सरकार की ओर से यह लाभ Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा नौ से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को उपलब्ध कराया जाएगा। इससे गाँवों में रहने वाले गरीब परिवारों को काफ़ी राहत मिलेगी। इतना ही नहीं, स्कूल जाने के प्रति विद्यार्थियों में रुझान भी बढ़ेगा। ईडी के 20 सवालों में घिरी पूजा सिंघल। प्रवर्तन निदेशालय ईडी के 20 सवाल ही पूजा सिंघल की गिरफ्तारी के लिए बड़ा ग्राउंड बन गए हैं। बता दें, मनरेगा घोटाला में आरोपों की पुष्टि के बाद उनसे संबंधित भ्रष्टाचार के अन्य मामलों में भी ईडी के तीखे सवाल पर जवाब देने में पूजा सिंघल के पसीने छूटे। ईडी ने पहले ही पूजा सिंघल को 20 सवालों की सूची दे दी थी, जिस पर उन्हें जवाब देने के लिए पर्याप्त समय था। ईडी के इन सवालों में ही पूजा सिंघल घिर गई है। इन्हीं सवालों में पल्स अस्पताल के निर्माण में भ्रष्टाचार व करोड़ों रुपए के निवेश से संबंधित सवाल भी थे। गिरफ्तारी के बाद आईएएस पूजा सिंघल सस्पेंड। भ्रष्टाचार की संगीन आरोपों में घिरी आईएएस पूजा सिंघल को आज ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही राज्य सरकार ने उनके निलंबन की कार्रवाई शुरू कर दी है। हेमंत सोरेन सरकार के कार्मिक विभाग को पूजा सिंघल के निलंबन वाली संचिका तैयार करने का निर्देश दिया गया है। इधर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पूजा सिंघल की गिरफ्तारी पर पहली प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि पूजा सिंघल को क्लीन चिट देने वाले नहीं बचेंगे। फरवरी 2017 में जिन लोगों ने पूजा सिंघल को क्लीन चिट दी, उन सब पर कार्रवाई होगी। भाजपा का हाल चोर मचाए शोर जैसा है। उनके कार्यकाल में किस आधार पर पूजा सिंघल को छोड़ा गया? आईएएस पूजा से पहले Jharkhand के दो आईएएस जा चुके हैं जेल। मनरेगा घोटाला में प्रवर्तन निदेशालय द्वारा गिरफ्तारी की गई आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल से पहले Jharkhand के दो आईएएस जेल जा चुके हैं। बता दें, चारा घोटाला में सजल चक्रवर्ती व दवा घोटाले में डॉक्टर प्रदीप कुमार को जेल भेजा गया था। Jharkhand में पूजा सिंघल जेल यात्रा करने वाली पहली आईएएस अधिकारी नहीं है। इनसे पहले भी राज्य के दो वरिष्ठ आईएएस अधिकारी जेल जा चुके हैं। इन अधिकारियों में सजल चक्रवर्ती व डॉक्टर प्रदीप कुमार शामिल हैं। पल्स अस्पताल पर संकट, डीसी ने मांगी जमीन की फाइल। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने अपर समाहर्ता से पल्स अस्पताल से संबंधित पूर्व में हुई जांच को लेकर फाइल मांगी है। 48 घंटे के अंदर अपर समाहर्ता को पल्स हॉस्पिटल की भूमि से संबंधित जांच प्रतिवेदन रिपोर्ट देना है। पल्स अस्पताल का निर्माण भूहरी जमीन पर हुआ है। आरोप है कि इस अस्पताल का निर्माण भूहरी जमीन पर हुआ, ऐसे में जमीन की खरीद बिक्री नहीं हो सकती। इसके बाद भी जालसाजी करके जमीन की खरीद की गई, जिसके बाद पल्स अस्पताल का निर्माण किया गया है।
Jharkhand सरकार मनरेगा मजदूरी में मारी डंडी। आसमान छूती महंगाई के बीच Jharkhand में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के तहत काम करने वाले मजदूरों के लिए बुरी खबर है। बता दें, इनकी दैनिक मजदूरी में ग्रामीण विकास विभाग Jharkhand सरकार ने डंडी मार दी है। केंद्र सरकार के साथ मजदूरी में वृद्धि करने के बजाय अपनी हिस्सेदारी घटा दी है। नतीजतन मजदूरों के बीच बीते वित्तीय वर्ष 2021-22 की तरह चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में भी दो सौ पच्चीस रुपये की दर से दैनिक मजदूरी का भुगतान होगा। यह मनरेगा मजदूरों के साथ क्रूर मजाक है। जंतर मंतर में पर्यावरण संरक्षण को लेकर धरना प्रदर्शन 15 को। राष्ट्रीय जंगल व प्राकृतिक बचाओ अभियान और भारत जन कल्याण भूमि मुक्ति फाउंडेशन की ओर से 15 मई को दिल्ली के जंतर मंतर में जैव विविधता व प्राकृतिक संपदा के संरक्षण को लेकर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन किया जाएगा। बता दें, संगठन के राष्ट्रीय सह संयोजक ओम प्रकाश महतो ने बताया कि इसका उद्देश्य समाज में प्राकृतिक पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन के प्रति जागरूकता लाना है। फोर्टिफाइड चावल खिलाकर स्वास्थ्य से खिलवाड़ करना बंद करे Jharkhand सरकार। फोर्टिफाइड चावल खिलाकर जन स्वास्थ्य के साथ राज्य सरकार खिलवाड़ करना बंद करे, यह मांग Jharkhand में रोजी रोटी अभियान alliance for sustainable and holistic agriculture Asha Kisan स्वरोजगार से संयुक्त प्रेस वार्ता में की है। बता दें, आयोजन बुधवार को रांची प्रेस क्लब में हुई। इस दौरान सामाजिक संगठनों के द्वारा तय की गई कि फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट भी जारी की गई। यह रिपोर्ट राज्य के गरीब परिवारों, आंगनबाड़ी और स्कूलों में फोर्टिफाइड चावल के अंधाधुंध वितरण के संबंध में कई गंभीर चिंताओं की ओर इशारा करती है। फैक्ट फाइंडिंग टीम ने कहा है कि Jharkhand में एनीमिया के उच्च स्तर आदिवासी जनसंख्या में है। इसमें थैलेसीमिया, सिकेल सेल एनीमिया जैसे गंभीर रक्त विकार भी मौजूद हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.